श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, हम सभी जानते हैं कि अभी चैत्र मास का पवित्र महीना चल रहा है और चैत्र मास के पवित्र महीने के अंतिम दिन, यानी कि चैत्र मास के पवित्र महीने की पूर्णिमा तिथि के दिन हनुमान जी का जन्म हुआ था, यानी कि हनुमान जयंती के दिन आपको बहुत ही अचूक उपाय करना है जो आपके जीवन से संकट, बाधा, कष्ट को दूर करने वाले हैं। मात्र आपको बरगद के पत्ते से, बरगद के पेड़ के वहां से, यानी कि वट वृक्ष के ये उपाय हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको पाँच से सात उपाय बताएंगे जो कि बरगद के पेड़ से जुड़े हुए हैं। जो भी आपको सरल लगे आप ये उपाय हनुमान जन्मोत्सव पर यानी कि हनुमान जयंती पर कर सकते हैं। बहुत ही आसान से उपाय हैं। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के यदि आप सच्चे भक्त हैं, भगवान शिव के रुद्र अवतार यानी कि हनुमान जी के यदि आप सच्चे भक्त हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में आज के दिन जय श्री राम आपको ज़रूर लिखना है। देखिए, यदि आपके जीवन में तनाव बहुत ज़्यादा है, भय बहुत ज़्यादा है, चिंता बहुत ज़्यादा है, संकट बहुत ज़्यादा है, कष्ट से घिरा हुआ जीवन आपका है, कई बार आप चाहते हैं कि इनसे मुक्त हो जाएं, आपको कोई रास्ता नज़र नहीं आता, आप प्रयास भी करते हैं लेकिन आपको दूर दूर तक उसका हल दिखाई नहीं देता, तो आज के दिन हनुमान जन्मोत्सव के दिन, गुरुवार के दिन आपको ये प्राचीन और चमत्कारिक उपाय जो हम आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, वो उपाय आप करिएगा ताकि आपके जीवन के सारे कष्ट दूर हो जाए। देखिए, भगवान शिव के ग्यारहवें रुद्र अवतार हैं हनुमान जी और प्रभु श्री राम के अनन्य भक्त हैं। हनुमान जी ने वानर जाति में जन्म लिया है, लेकिन हनुमान जी एक ऐसे देवता हैं जो त्रेता युग से लेकर आज तक सबसे शीघ्र प्रसन्न होने वाले देवता हैं और सबसे जागरूक अवस्था में जो रहते हैं। मतलब आप कोई भी उनके निमित्त कोई भी उपाय कर लें, भगवान श्री राम का नाम लेकर के आप आपकी मनोकामना तक बोल दें तो वो आपकी मनोकामना परिपूर्ण कर देते हैं। देखिए, ये बहुत ही जागरूक और प्रभावशाली देव हैं। देखिए, आज के इस वीडियो में हम जितने भी आपको उपाय बताने वाले हैं वो बरगद के पेड़ से जुड़े होने वाले हैं, तो इसीलिए हर एक उपाय को बिल्कुल ध्यान से समझना। हो सकता है कि एक ऐसा दिव्य उपाय आपको मिल जाए जिससे आपकी समस्या दूर हो जाए। देखिए, सबसे पहला उपाय बहुत आसान सा उपाय है। आज के दिन आपको क्या करना है, हनुमान जन्मोत्सव के दिन आपको बरगद का पत्ता लेकर के आना है। बरगद का पत्ता तोड़ भी सकते हैं या ज़मीन पर घिरा हुआ बरगद का पत्ता आप ले भी सकते हैं, शुद्ध जल डाल करके। ठीक है, शुद्ध जल डाल करके उसको साफ करके उसके बाद उसका उपयोग कर सकते हैं। आपको क्या करना है, घी लेना है और पीला चंदन लेना है। ठीक है, घी के अंदर पीला चंदन मिला करके आपको उस बरगद के पत्ते की चिकनी वाली साइड पर श्री राम लिखना है। आ गई आपको बात समझ में? अगर बरगद, अगर आपके पास पीला चंदन नहीं है, घी नहीं है, तो फिर आप क्या करेंगे, चमेली का तेल लेंगे और हनुमान जी को जो चोला अर्पित होता है, जो सिंदूर होता है, नारंगी कलर का जो सिंदूर रहता है, भगवा रंग का, वो सिंदूर, उस सिंदूर से आपको श्री राम लिखना है। काड़ी से लिख सकते हैं या आप आपकी सीधे हाथ की चीटी उंगली के पास वाली उंगली, अनामिका उंगली से भी श्री राम लिख सकते हैं। तर्जनी उंगली का भी उपयोग आप कर सकते हैं।
श्री राम लिखना बिल्कुल शुद्ध साफ दिखना चाहिए, श्री राम, ठीक है। अब आप क्या करना, ये बरगद का जो पत्ता है, ये जो बरगद का पत्ता है आपको ले जाना है हनुमान जी के मंदिर में। कैसे हनुमान जी के मंदिर में लेकर के जाएंगे? जहां पर चोला अर्पित होता हो, जहां पर सिंदूर अर्पित होता हो, ऐसे हनुमान जी के मंदिर में जाना। अगर वहां पर भीड़ बहुत ज़्यादा है, देखो हनुमान जयंती का दिन है, हनुमान जन्मोत्सव का दिन है, तो भीड़ तो बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर भीड़ ज़्यादा है तो आप ऐसे मंदिर में मत जाना, जहाँ पर कम भीड़ हो, जहाँ पर आपका काम हो सके वैसे मंदिर में आपको जाना है। हो सके तो आप भले आपके घर के बाहर, यानी कि आप थोड़ा सा दूर जा कर के जो पर बीच में जो मंदिर होते हैं वहाँ पर जा कर के ये उपाय करेंगे तो सर्वोत्तम होगा, ठीक है। क्या करना है, वो जो बरगद का पत्ता है उसको हनुमान जी के ऊपर छुआना है, हृदय पर टच करवाना है। और हनुमान जी का जो सिंदूर है, हनुमान जी का जो माथे का सिंदूर है या तो हाथ का सिंदूर है या तो हृदय का जो सिंदूर है, थोड़ा सा सिंदूर जो है उस बरगद के पत्ते के ऊपर आपको लगवाना है, ठीक है। चरण का सिंदूर नहीं लगवाना है क्योंकि भगवान श्री राम का नाम लिखा है, तो विशेष इस बात का ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कर, करना कि चरण का जो सिंदूर है निकाल निकाल करके आप बिंदी लगा दें, तिलक लगा दें। तो विशेष ध्यान रखना, हाथ का हो सकता है, मस्तक का हो सकता है, हृदय का सिंदूर हो सकता है, ठीक है। थोड़ा सा सिंदूर, बस एक बिंदी भी अगर आप लगवा लेंगे ना तो सर्वोत्तम हो जाएगा। अब आपको उस पत्ते को लेकर के आपके हाथ में लेकर के बैठ जाना है और हनुमान चालीसा का आपको पाठ करना है। सात बार भी कर सकते हैं, एक बार भी कर सकते हैं, ग्यारह बार भी कर सकते हैं। हनुमान चालीसा का पाठ करने के बाद ये बरगद का पत्ता आपको लाल कपड़े में रख करके आपका जहां कहीं भी आपकी दुकान है, व्यापार वाला स्थान है, वहां पर इस पत्ते को रख देना। आपके जीवन के, आपके व्यापार के जितने भी कष्ट होंगे, जितने भी संकट होंगे, वो इस उपाय से दूर होने वाले हैं। यदि आपके घर का व्यापार नहीं है तो आप ये घर पर भी रख सकते हैं, आपके घर के मंदिर में, ठीक है। आपके घर के मंदिर में ध्यान रखना, ये मंदिर में ही आपको रखना है, ऐसा नहीं कि आप धन रखने वाले स्थान पर रख दें। आप मंदिर में रखें, इसकी जो सकारात्मक ऊर्जा है चारों तरफ फैलती है। ध्यान रखना, ये दिखना चाहिए, ये लाल कपड़ा आपका दिखना चाहिए, आपके नित्य आप उसके दर्शन कर पाए। भगवान श्री राम का नाम लेकर के, हनुमान जी का नाम लेकर के ये आप आपके व्यापार वाले स्थान पर, नौकरी वाले स्थान पर या तो घर पर आप रख सकते हैं, मंदिर में रख सकते हैं। इससे आपके जीवन के सारे संकट भय जो हैं वो दूर हो जाते हैं। देखो, ये हो गया पहला उपाय। दूसरा उपाय, आज के दिन क्या करना है, बरगद का एक पत्ता लेना है और उस बरगद के पत्ते के ऊपर शहद लगा देना है, ठीक है। चिकनी वाली साइड की तरफ आपको शहद लगा देना है और ये जो बरगद का पत्ता है आपको भगवान शिव के मंदिर में लेकर के जाना है। सुबह से लेकर के रात्रि तक जब आपकी इच्छा हो तब आप ये लेकर के जा सकते हैं। साथ में तांबे के पात्र के अंदर जल भरना, एक टुकड़ा गुड़ का मिलाना और साथ में एक शुद्ध जल का लोटा लेना, यानी कि दो लोटे लेना है जिसमें जल होंगे, एक में आपको गुड़ डालना है और एक सादा जल होगा, ठीक है। अब आपको ये बरगद का जो पत्ता है जिस पर शहद लगाया है, ये आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। आपके जो भी संकट हैं, जो भी विघ्न हैं, वो सब दूर हो जाएंगे। ये बरगद का पत्ता आप अर्पित कर देना।
और उसके बाद आपको गुड़ वाला जो जल है, गुरुवार का दिन है, गुड़ वाला जल भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित करना है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए, और उसके बाद अंत में शुद्ध जल आपको डाल देना है। बस इतना सा उपाय करना है। आपके जीवन में जो भी कष्ट हैं, जो धन से जुड़े हुए हैं, हो सकता है आपके जीवन में दुर्भाग्य के कारण कोई संकट आ रहे हो, कोई विघ्न आ रहे हो, तो वो विघ्न संकट जो है वो शहद से दूर हो जाएंगे। देखिए तीसरा उपाय, आपको आज के दिन क्या करना है, हनुमान जन्मोत्सव के दिन सूर्यास्त के पहले पहले आपको क्या करना है, एक स्टील का पात्र लेना है, उसके अंदर दो चम्मच कच्चा दूध मिलाना है, उसके अंदर एक टुकड़ा गुड़ का मिलाना है और साथ में एक चुटकी हल्दी आपको मिलाना है। और ये जो जल है आपको बरगद के पेड़ में आज के दिन अर्पित करना है। भगवान श्री राम का नाम स्मरण करते हुए आपको जय श्री राम, श्री राम दूताय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए आपको ये अर्पित कर देना है। बरगद के पेड़ में हल्दी वाला कच्चा दूध अर्पित करते हैं तो इससे आपके सौभाग्य में वृद्धि होती है, महालक्ष्मी प्रसन्न होती है और आपके जीवन के संकट जो है, धन संबंधित परेशानी जो है वो दूर होती है। देखिए चौथा उपाय जो कि बहुत ही खास उपाय है, जो कि केवल और केवल हनुमान जन्मोत्सव पर ही किया जाता है, पूर्णिमा की रात्रि में ही किया जाता है। आपको क्या करना है, मात्र पांच बरगद के पत्ते लेना है। बरगद के पत्ते सूर्यास्त के पहले पहले तोड़ लेना, या आप जमीन पर घिरे हुए बरगद के पेड़ के जो पत्ते हैं उनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। ये बरगद के पत्ते जो हैं इनको शुद्ध जल से आपको धो लेना है, ठीक है। पांच बरगद के पत्ते लेना है, खंडित नहीं होने चाहिए। अब आपको किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाना है, ठीक है। आपको साथ में पांच दीपक बनाना है। पांचों दीपक में आपको गोल बाती लगानी है, ठीक है। और पांचों दीपक के अंदर या तो आप चमेली का तेल भी डाल सकते हैं या तो आप घी भी डाल सकते हैं। और पांचों दीपक जो आटे के बनाएंगे, बिना नमक का आटा मड़ना और ये पांचों दीपक आपको लगाने हैं, ठीक है। यदि आपके जीवन में किसी भी प्रकार का भय है, चाहे शत्रु से जुड़ा कोई भय है, चाहे आपके घर में अंधकार है, आपके घर में किसी भी प्रकार से कोई ना कोई समस्या, रोग उत्पन्न हो जाता है, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। आप चाहते हैं कि आपका जो कर्जा है वो चूक जाए, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना किस प्रकार से करना है। पांच बरगद के पत्ते लेना है, पांच दीपक लेना है, आपको लेकर के हनुमान जी के मंदिर में जाना है। आप क्या करेंगे, पांचों पत्ते आपको रखना है सामने, आपके एक लाल कपड़ा बिछाना, लाल कपड़े के ऊपर पांचों बरगद के पत्ते आपको रखना है और पांचों बरगद के पत्ते के ऊपर आपको पांच दीपक लगाने हैं, ठीक है। आगे आपको बात समझ में, ये पांचों दीपक को आपको प्रज्वलित करना है और आप घी भी साथ में लेकर के जाना या चमेली का तेल भी साथ में लेकर के जाना। आपको पांच बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है। ध्यान रखना, अगर किसी भी दीपक के अंदर घी कम हो रहा हो, तेल कम हो रहा हो, तो आप डाल देना, बीच में भी डाल सकते हैं।
पांच बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है और आपके जीवन की जो भी समस्या है वो आपको हनुमान जी से बोलना है। आपके जीवन के सारे संकट, सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। ये सबसे अचूक उपाय है। कोई उपाय करो या ना करो, हनुमान जन्मोत्सव पर आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए ताकि आपके सारी समस्या का एक ही हल, पांच दीपक पांच बरगद के पत्ते पर आप ये उपाय कर सकते हैं। देखिए, हनुमान जन्मोत्सव पर हो सकता है मंदिर में बहुत ज़्यादा भीड़ हो, तो आप आपके घर पर हनुमान जी की फोटो के सामने भी ये उपाय कर सकते हैं। लेकिन ये उसके बाद आप ये जो दीपक है, बड़ के पत्ते हैं, ये आप किसी भी पीपल के वृक्ष की जड़ में रख करके आ जाना, बरगद के वृक्ष के नीचे रख करके आ जाना। यानी कि आप मंदिर में भी करेंगे ना तो आपको ये मंदिर के बाहर कोई भी देव वृक्ष के नीचे आपको ये रख करके आ जाना है। बस इतना सा उपाय करना, आपके जीवन की सारी समस्या दूर हो जाएगी। तो देखिए, आज के इस वीडियो में हमने आपको महा उपाय बताए हैं जो कि बरगद से जुड़े हुए हैं हनुमान जी के, जो कि हनुमान जन्मोत्सव पर ही किए जाते हैं। बहुत ही आसान से उपाय हैं। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। जय श्री राम, जय हनुमान।